इंडियन बैंक ने 20 फरवरी 2022 को सुरक्षा गाड के 202 पदों की भरती के संबंध में एक सार्वजनिक सूचना जारी की है आधिकारिक अधिसूचना जल्द ही इंडियन बैंक द्वारा अपनी आधिकारिक वेब साइट पर जारी की जाएगी भरती के पात्र केवल भूतपूर सैनिक ही होंगे खल सेना नौ सेना वायू सेना के भूतपूर सैनिक उमीदवार की न्यूंतम शैक्षनिक योग्यता 10 वी कक्षा पास होनी चाहिए लास्ट डेट 9 मार्च 2022 है डायरेक्ट अप्लाई लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिये गए है जोग निकालने वाले विभाग का नाम है भारतिय प्राद्योगी की संस्थान जिसकी लोकेशन खरकपुर है पत का नाम है जूनियर असिस्टेंट शैक्षिक योगता इस प्रकार से होगी उमीदवार के पास MS Word MS Excel आदी जैसे कंप्यूटर का रियाले अनप्रयोगों के ज्यान के साथ तीन साल की अवधी के साथ सनातक की डिगरी होनी चाहिए और टाइपिंग की जानकारी भी होनी जाहिए फॉर्म शुल कुम्मी द्वारों को 250 रुपैर फॉर्म फीस का भुगतान करना होगा आयू 18 वर्ष से 25 वर्ष होनी जाहिए ऑनलाइन आवेदन की अंतिन तिथी 16 मार्ज 2022 होगी डायरेक्ट अप्लाई लिंक वीडियो के डिस्क्रिक्षन में दिये गए है जॉब निकालने वाले विभाग का नाम है राश्ट्री इस्वास्ति मिशन जारखंड 1141 आयूश चिकितसा अधिकारी की भरती के संबंध में विज्यापन अधिसूचना जारी की है राज्य सरकार की नौकरी है लोकेशन जारखंड रहेगी पोस्ट का नाम है चिकितसा अधिकारी मेडिकल ऑफिसर आयूरवेद डॉक्टर के लिए मानिता प्राप्त विश्व विद्यालाई कॉलेज से BMS GMS नेक्स्ट पोस्ट देंटल असिस्टेंड दन्थ चिकितसा सहायक मानिता प्राप्त बोर्ट से देंटल कॉलेज प्लिनिक में नियूनतम तु वर्ष का अनुभव नेक्स्ट पोस्ट दंत शल्य चिकितसा देंटल काउंसिल आफ इंडिया द्वारा मानिता प्राप्त संस्थान से BDS नेक्स्ट पोस्ट ओटी तक्नीशयन ओपरेशन तक्नीशयन में BSC नर्सिंग डिपलोमा नेक्स्ट पोस्ट चिकितसकीय स्वास्ति विज्यानी देंटल हीगेनिस्ट बारा क्लास पास विज्यान विशय में नेक्स्ट पोस्ट ब्लॉक का रिक्रम मैनेजर ग्रामीर विकास मानव संसाधन ग्रामीर प्रबंधन में विशय शग्यता के साथ प्रबंधन में सनातकोत्तर डिग्री डिपलोमा नेक्स्ट पोस्ट, ब्लॉक अकॉंटर्स मैनेजर, इंटर सीए, इंटर आइसी डवल्यूए, बिकॉम नेक्स्ट पोस्ट, सार्वजनिक स्वास्थ प्रबंधक, पब्लिक हिल्थ मैनेजर टू साल का पूर्ण कारिक PG डिग्री सार्वजनिक स्वास्थ अस्पताल प्रशासन प्रबंधन में चार कार्मिक के साथ विशेश अग्यता में PG डिपलोमा नेक्स्ट पोस्ट पैरामेडिकल वरकर और अन्यमानिता प्राप्त संस्थान से दसवी बारावी डिग्री आयू 35 से पचास वर्ष चौब वाइज होगी अंतिम्तिथी 14 मार्च 2022 डिस्क्रिप्शन में डायरेक्ट अप्लाई लिंक दिया गया है पच्चिम बंगाल लोग सेवा आयोग द्वारा 24 फरवरी 2022 को पच्चिम बंगाल सिविल सेवा कारकारी परीक्षा 2022 आयोजित करने के लिए एक संशिप्थ सूचना जारी की गई है WBCS 2022 के लिए आउनलाइन आवेदन 3 मार्च 2022 से शुरू होगा और 24 मार्च 2022 को समाप्त होगा शैक्षनिक योग्यता शैक्षिक योग्यता मानदन के अनुसार उम्मीद्वार के पास किसी भी मानता प्राप्त विश्व विद्याले से किसी भी विशय में सनातक की डिगरी यानि सनातक की डिगरी होनी चाहिए इसके अतिरिक्त उम्मीद्वार के पास बंगाली में पढ़ने लिखने और बोलने की शमता होनी चाहिए उन उम्मिद्वारों के लिए आवश्यक नहीं है जिनकी मातभाशा नेपाली है। कोई शुल्क नहीं अन्य राज्यों के से स्टी पीड़्यूडी दोसो दस प्लस सेवा शुल्क जिस्टी ऑनलाइन फॉर्म भरने की अंतिम्ति थी। 24 मार्ज 2022 होगी। किर्पया सभी जॉब्स के लिए अपलाई करने से पहले जॉब नोटिफिकेशन को सही से पढ़े और उसके बाद अपलाई करे। डायरेक्ट अपलाई लिंक डिस्क्रिक्शन में दिया गया है। आईए आगे बढ़ते हैं। जॉब निकालने वाले विभाग का नाम है तिलंगाना स्टेट को अपरेटिव एपेक्स बैंक लिमिटेड 445 पदों पर भरती के लिए नोटिफिकेशन जारी किया है। राज्य सरकार की नोकरी है लुकेशन तेलंगाना रहेगी। पदों की संख्या 445 है पद का नाम है। असिस्टेंड मैनेजर नियुन्तम के साथ किसी भी विशय में सनातक, नियुन्तम 60% अंग या वानिज्य सनातक, 55% अंग तेलुगु भाषा में प्रवीर्ता अंग्रेजी भाषा का ज्यान आयू 18 से 30 साल नेक्स्ट पोस्ट त्राफ असिटेंड किसी भी माननता प्राप्त विशय द्यालाई या सनस्थान से सनातक, एलुगु भाषा में प्रवीर्ता अंग्रेजी भाषा का ज्यान आयू 18 से 30 साल, श्रेणी आवेदन शुल्क जनरल OBC 900 रुपए, AST, SCPWD, बूदपूर सैनिक 250 रुपए, अंतिम्तिथी 6 मार्ज 2022 जौब नोटिफिकेशन निकालने वाले डिपार्टमेंट का नाम है, वडोद्रा नगर निगम राज्य सरकार की नौक्रियां है, 641 पधे, लोकेशन वडोद्रा होगी पोस्ट का नाम है, वाड अधिकारी मानिता प्राप्त विशो विद्याले या संस्थान से सनातक, A36 वर्ष नेक्स्ट पोस्ट राजस्व अधिकारी भी कॉम कम्प्यूटर प्रशिक्षन प्रमाण पत्र के साथ प्रथम श्रेडी या MBA वित, A36 वर्ष नेक्स्ट पोस्ट जूनियर कलर्ग निउन्तम के साथ सनातक, मानिता प्राप्त विशो विद्याले से 50% और कम्प्यूटर का बुनियादी संचालन ग्यान, 34 वर्ष नेक्स्ट प बहुत देश ये मजदूर बारावी उत्तियन स्वच्षता स्वास्थ निरीक्षक में डिप्लोमा एज 39 वर्ष आवेदन जमा करने की अंतिम्तिथी 28 फर्वरी 2022 आंध्रप्रदेश वैद्यविधान परिशद पश्चिन गुदावरी ने 179 पदों की भर्ती के लिए आवेदन सुईकार करना शुरू कर दिया है पदों का विवरण इस प्रकार से है रेडिग्राफर उम्मीद्वार के पास B.A.B.C.A.M.A.C.A.M.A.B.S.C. सरकार द्वारा मानिता प्राप्त C.R.A.P. परिक्षाव को तीर्न की हो नेक्स्ट पोस्ट थियेटर असिस्टेंट उम्मीद्वार को किसी मानिता प्राप्त बोर्ड परिशद से S.S.C. 10 वी कक्षाव तीर्न होना चाहिए न्यून्तम पाँच वर्ष अस्पताल में अर्दली नर्सिंग के रूप में नेक्स्ट पोस्ट पोस्ट मार्टम सहाय को मीद्वार को किसी मानिता प्राप्त बोर्ड परिशद से S.S.C. 10 वी कक्षाव तीर्न होना चाहिए नेक्स्ट पोस्ट प्रियूग शाला तक्नीशिन बारवी रसायन विज्ञान के साथ एक विशय के रूप में नेक्स्ट पोस्ट काउंसलर मानिता प्राप्त विश्व विद्याले या संस्थान से 12 वी उत्तीर्न बीए सामाजिक कारिय होना चाहिए नेक्स्ट पोस्ट ओडियोमेट्रिक तक्नीशिन मानिता प्राप्त विश्व विद्याले या संस्थान से 12 वी उत्तीर्न बीए सी ओडियोलोजी डिप्लोमा एन ओडियो पोस्ट दन तक्नीशिन किसी भी संस्थान से डेंटल मेकेनिक कोर्स नेक्स्ट पोस्ट फिजियो थेरेपिस्ट बीए बेसी बी कॉम उतीन नेक्स्ट पोस्ट बाओ मेडिकल इंजीनियर भी टेक बाओ मेडिकल इंजीनियर नेक्स्ट पोस्ट सामार्ने ड्यूटी अटेंडर दसवी कक्षा पास पॉस्ट पलंबर, दसवी कक्षापास नेक्स्ट पोस्ट इलेक्रीशन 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 आयू सीमा, 18 वर्ष की आयू और 40 वर्ष से अधिक न हो आवेदन जमा करने की अंतिमतिथी 22 फरवरी 2022 डायरेक्ट अप्लाई लिंक इन डिस्क्रिप्शन में दिया गया, खे पश्चिम गुदावरी भरती 2022 के लिए आवेदन कैसे करें। पश्चिम गुदावरी के लिए जिम्मिदार नहीं है। पोस्ट का नाम है जूनियर तक्नीशन स्याही फैक्टरी उम्मिदवार के पास NCVT से एक साल का राष्ट्रिय शिक्षुता प्रमान पत्र NSE के साथ डाइस्टर्फ टेकनोलोजी पेंट, टेकनोलोजी सर्फेस कूटिंग टेकनोलोजी, प्रिंटिंग इंक टेकनोलोजी, प्र पूर्नकालिक ITI प्रमान पत्र होना चाहिए, नेक्स्ट पोस्ट जूनियर तक्नीशन मुद्रण उम्मिदवार के पास प्रिंटिंग ट्रेड में पूर्नकालिक ITI प्रमान पत्र होना चाहिए, लिथो आफसेट मशीन माइंडर, लेटर प्रेस मशीन माइंडर, आफसेट प्लेट मेकिंग, इलेक्र प्लेट मेकर कम इंपोसिटर में पूर्नकालिक ITI पाठ्थिक्रम, NCVT से एक वर्ष का राष्ट्रे शिक्षुता प्रमान पत्र, NSE के साथ हाथ रचना. नेक्स्ट पोस्ट जूनियर तकनीशन, इलेक्रिकल आईटी, उम्मीद्वार के पास NCVT से एक वर्ष के राष्ट्रे शिक्षुता प्रमान पत्र, NSE के साथ इलेक्रिकल, इलेक्रोनिक्स में पूर्नकालिक ITI प्रमान पत्र होना चाहिए. आईउ 18-25-35 पोस्ट के अनुसार एज होगी, फीस 600-200 रुपए ऑनलाइन आवेदन करना होगा. आवेदन प्राप्त करने की अन्तिम्तिथी 28 मार्च 2022. जॉब निकालने वाले विभाग का नाम है, पश्चिम बंगाल लोक सेवा आयोग, राज्य सरकार की नोक्रिया है, पोस्ट का विवरणन इस प्रकार से है, पश्चिम बंगाल सिविल सेवा. कारेकारी, नेक्स्ट पोस्ट, एकिकृत पश्चिम बंगाल वाजस्व सेवा में सहायक राजस्वायूत, नेक्स्ट पोस्ट, पश्चिम बंगाल सहिकारी सेवा, नेक्स्ट पोस्ट, पश्चिम बंगाल श्रम सेवा, नेक्स्ट पोस्ट, पश्चिम बंगाल खाद्य एव अधीक्षक केंद्रिय सुधार्ग्र Next Post शायक निदेशक उप्भोक्ता मामले और उचित व्यवसाय विभार Next Post पश्चिम बंगाल जूनियर समाज कल्यान सिवा Next Post पश्चिम बंगाल आधिनस्त भूमी निजुस्व Сिवा ग्रेड नेक्स्ट पोस्ट सहायक वाड़क जिककर अधिकारी नेक्स्ट पोस्ट उपभूकता मामले विभाग के तहत रजिस्ट्रार जिलाव भूकता विवाद निवारन आयोग सहयूक्त रजिस्ट्रार पश्चिम बंगार राज्य उपभूकता विवाद निवारन आयोग नेक्स्ट पोस्ट सहायक नहराजस्व अधिकारी सिंचाई नेक्स्ट पोस्ट सुधार सेवाओं के मुख्यन यंत्रक नेक्स्ट पोस्ट सहकारी समितियों के निरीक्षक नेक्स्ट पोस्ट पंचायत एवन ग्रामीर विकास विभाग के अंतरगत पंचायत विकास अधिकारी नेक्स्ट पोस्ट शरणार्थी रहत एवं पुनर्वास विभाग के अंतरगत पुनर्वास अधिकारी इन सभी पोस्ट के लिए एजिस प्रकार से होगी ग्रुप A और सर्मे शामिल सेवाओं पदों के लिए अनुसार चैन में तीन चरण शामिल है प्रारंभिक परीक्षा इस परीक्षा में उम्मी द्वारो द्वारा प्रारंभिक परीक्षा में प्रातंकों को अंतिम चैन के लिए नहीं माना जाएगा केवल वे उमीदवार जिन एक वर्ष में प्रारंभिक परीक्षा में योग्य घोशित किया जाेगा वे प्रार मुख्य प्रीक्षा में बैटने के लिए पात रहोंगे प्रारंभिक परीक्षा केवल मुख्य परीक्षा के लिए उमीद्वारों के चैन के उद्देश्य से एक स्क्रीनिंग टेस्ट के रूप में काम करेगी। प्रारंभिक परीक्षा में केवल एक पेपर यानी सामान में अध्यान शामिल होगा। पेपर एक वस्तुनिष्ट प्रकार का होगा जिसमें दोसो बहुविकल्पी प्रश्ण होंगे पेपर दोसो अंको का होगा और धाई घंटे की अवधी का होगा पेपर का स्तर ग्यान के स्तर का होगा जैसा कि किसी मानित अप्राप्त विश्व विद्यालय के किसी भी संकाय के पेपर में ज्यान के निम्नलिखित शेत्रों को कवर करने वाले प्रश्ण शामिल होंगे अंग्रेजी भाषा समान निविज्यान राश्ट्रिय और अंतराश्ट्रिय महत्र की समसा में घटनाएं भारत का इतिहास पश्चिन बंगाल के विशेश संदर्ब में भारत का भुग 2022 कैसे भरें ऑनलाइन आवेदन 3 मार्च 2022 से शुरू होंगे योग्य उमीदवारों को ऑनलाइन आवेदन पत्र भरने के लिए निम्नलिखित चर्णों को जानना चाहिए पश्चिन बंगाल लोग सेवा आयो की आधिकारिक वेब साइट पर जाए या दिये गए सीधे लिंक पर क्लिक करें वन टाइम रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करके खुद को रजिस्टर करें अपना विवरण भरें अब लॉगिन अगर पहले से पंजीक्रत है पर क्लिक करें और अपनी डिटेल्स के साथ लॉगिन करें अब WBCS आवेदन पत्र में उल्लिखित सभी आवश्यक व करेक्ट अप्लाई लिंक तीन मार्च को एक्टिव होगा किर्प्या सभी जॉब के लिए अप्लाई करने से पहले संबंधित विभाग का नोटिफिकेशन अक्षे से पढ़े समझे फिर अप्लाई करें राजस्थान उचन्यायले प्रवेश पत्र दो हजार बाईस सत्रा सो साथ प्लरक और विभिन्न पदों के लिए परीक्षा थी निकली तेरा मार्च दो हजार बाईस को परीक्षा निक्स्ट ओडिशा कर्मचारी चैन आयोग ने अपनी आधिकारिक वेब साइट पर कनिष्ठ सहायक पदों के लिए कौशल परीक्षा के लिए प्रवेश पत्र जारी किये है जूनियर सहायक कौशल परीक्षा प्रवेश पत्र 2022 के वल उन उम्मीदवारों के लिए 21 फरवरी 2022 को जारी किया गया है जिन्होंने आउनलाइन मुख्य लिखित परीक्षा पास की है उम्मीदवार जो 25 फरवरी 2022 के लिए निर्धारित 31 जूनियर सहायक पदों के लिए कंप्यूटर कौशल परीक्षा के लिए उपस्थित होने जा रहे हैं ने भारतिय जूट निगम ने 21 फरवरी 2022 को जेसियाई प्रवेश पत्र 2022 जारी किया है लेखाकार कनिष्ट सहायक और कनिष्ट निरीक्षक के पद के लिए कंप्यूटर आधारित आउनलाइन परीक्षा CBT 1 मार्च 2022 को आयूजित की जाएगी जिन उम्मीदवारों ने आवेदन किया है जूट कॉर्पोरेशन ओफ इंडिया भरती की तिरे सट रिक्तियाँ अब वीडियो विवर्ण में दिये गए सीधे लिंक से अपना कॉल लेटर डाउनलोड कर सकती है नेक्स्ट, बैंकिंग कार्मिक चैन संस्थान विशेशग्या धिकारियों की भरती के लिए 20 फरवरी 2022 को IBPS SO साक्षाथकार कॉल पत्र जारी किया है IBPS SO साक्षाथकार कॉल लेटर 2022 के वल उनम्मीदवारों को जारी किया गया है जिन्होंने IBPS SO मेंस परीक्षाव 3 की है नेक्स, बैंकिंग राश्ट्री कशी और ग्रामीर विकास बैंक ने नाबार्ड कॉल लेटर प्रकाशन किया है 16 फरवरी 2022 को अपनी आधिकारिक वेबसाइट पर ग्रेड ए और ग्रेड बी अधिकारियों की भरती के लिए साक्शाथकार कॉल लेटर 2022 नाबाड साक्शाथकार कॉल लेटर 2022 के वल उनमीधवारों को जारी किया गया है जिन्होंने नाबाड मेंस परीक्षा उक्तु 3 की है साक्शाथकार 28 फरवरी 2022 से आयूजित होने वाला है परिणाम पियो और क्लर्क पदों के लिए साउथ इंडियन बैंक रिजल 2022 आधिकारिक वेब साइट पर घोशित कर दिया गया है बैंकिंग कार्मिक और चैन संस्थान ने अपनी आधिकारिक वेब साइट पर 30 जनवरी 2022 को आयो जित IBPS SO मेंस 2022 परीक्षा का स्कोर कार्ड 21 फरवरी 2022 को जारी किया है मेक्स्ट भारतिय रिजर्व बैंक RBI ओफिस अटेंडेंट का अंतिम परिनाम अपनी आधिकारिक वेब साइट पर जारी किया है आरबियाई अटेंडेंट फाइनल रिजल दो हजार एकीस को शेत्रवार अठारा फरवरी दो हजार बाइस को घोशित किया गया है नेक्स्ट बैंकिंग कार्मिक चैन संस्थान आई बीपियस नेमक्य परिख्षा में उपस्थित होने वाले उम्मीदवारों के लिए आई बीपियस एसो मेंस पढ़िणाम दो हजार बाइस पंद्रा फरवरी दो हजार बाइस को जारी किया है आई बीपियस एसो मेंस रिजल 2022 आभिकारिक वेब साइट पर उपलब्ध है राजस्थान पठवारी रिजल 2022 आउट राजस्थान आशुलिपिक 2018 दस्तावेजों के सत्यापन के लिए चैनित उम्मीदवारों की सूची जारी और LDC ग्रेड 2018 गैर जोइनर सूची के खिलाफ अंतिम रूप से चैनित उम्मीदवार आउट निक्स माधिमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान अजमेर वीट काउंसलिंग परिणाम 2022 आउट नेक्स्ट देडिकेटेड फ्रेड कॉरिडोर कॉर्पोरेशन आफ इंडिया लिमिटेड ने जारी किया विजल 2021-2022 जूनियर मैनेजर एग्जीक्यूटिव और जूनियर एग्जीक्यूटिव के पप के लिए रिजल जारी नेक्स्ट राश्ट्रिय आवास बोर्ड शेत्रिय प्रबंधक उपके लिए आवेदन करने वाले उम्मीदवारों के लिए नहच बी एडमिट कार्ड जारी किया है प्रबंधक और सहा प्रबेदन किया है वे आपना कॉल लेटर डाउनलोड कर सकते हैं नेक्स्ट मदरास उचंगायलय ओफिस असिस्टेंग को चुबदार और अन्यपदों पर भरती के लिए कॉमन प्रैक्टिकल टेस्ट के एडमिट कार्ड अपनी आधिकारिक विबसाइट पर जारी कर दिये है वीडियो के इस भाग में हम आपको लेटिस्ट एडमिशन की जानकारी देते हैं जो की न्यू एडमिशन होते हैं यह एडमिशन स्कूल कॉलेज ट्रेनिंग से संबंधित होते हैं जो आपके भवश्य के लिए अत्यंत महत्रपून हो सकते हैं पहला एड़मिशन निकला है, कोर्स निकालने वाले विभाग का नाम है राश्ट्री एलेक्ट्रोनिक्स और सूचना प्रद्योगी की संस्थान शॉर्ट टर्म कोर्स, क्लाउड कंप्यूटिंग वेब अप्लिकेशन इंटरनेट अंड्रोइड अप्लिकेशन डेवल्पमेंट यंत्र अधिगम वेब डिजाइनिंग पायथन में प्रोग्रामिंग अंकिये क्रै विक्रै ओटोकैट और द्योगिक स्वचालन का उप्योग अंतिन तिथी 19 मार्च 2022 नेक्स्ट कोर्स राश्ट्रिय लगो उद्योग निगंस और उर्जा कोर्स का नाम सोलर का अपना व्यवसाय कैसे शुरू करें स्थान दिल्ली दिनांग 12-13 मार्च नेक्स्ट कोर्स भारतिय विज्यान संस्थान बैंगलॉर सनातकोत्तर और पीच्टी के लिए प्रवेश सूचना अकादमिक के लिए कारक्रम वर्ष 2022-2023 अंतिन तिथी 22 मार्च 2022 नेक्स्ट कोर्स निकला है राश्ट्रिय विद्यूत प्रशिक्षन संस्थान बैंगलॉर ने स्मार्ट ग्रिट टेक्नोलोजीज में पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा कोर्स 52 सप्ता का पाठ्थिक्रम अंतिन तिथी की मार्च 2022 अभी जॉब्स कोर्स और एड्मिट कार्ड विजल्ट के डारेक्ट लिंक डिस्क्रिप्शन में दिये गए हैं किर्प्या ध्यान से अप्लाई करें